नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं आपके अपनी YouTube channel the thought tree में। दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो है ट्रेडिंग साइकिल के ऊपर में, जिसके ऊपर SEBI का अभी एक नया रूल आया है। दोस्तों, अभी तक जो आप ट्रेडिंग करते थे उसमें जो आपका ट्रेडिंग का सेटलमेंट साइकिल रहता था वो टी प्लस टू पे रहता था, बट SEBI ने इस रूल को चेंज करके टी प्लस वन पे कर दिया है, जिसकी वजह से जो न, जो ट्रेडर्स हैं और इन्वेस्टर पे क्या इसका इम्पैक्ट हो सकता है, इस वीडियो में हम उस इम्पैक्ट को जानने की कोशिश करेंगे और आने वाले टाइम पे इस डिसीजन का क्या इम्पैक्ट क्रिएट होगा उसको भी हम एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि स्टॉक मार्केट की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको टाइम टू टाइम क्या होती रहे, अपडेट होती रहे। तो दोस्तों चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आ, सबसे पहले मैं बात करूंगा यहाँ पे ट्रेडिंग साइकिल की। ट्रेडिंग साइकिल को हम समझते हैं, बेसिकली ट्रेडिंग साइकिल होता क्या है। दोस्तों, जब भी आप कोई शेयर परचेस करते हैं तो शेयर परचेस करते टाइम क्या होता है, आ, आप जब शेयर परचेस करते हैं तो आपके जो शेयर्स होते हैं वो इमीडिएट आपके डीमैट अकाउंट में नहीं आते हैं। वो जो शेयर्स आते हैं वो टी प्लस टू, मतलब जिस दिन आपने शेयर को परचेस किया है उसके दो दिन बाद आपके डीमैट अकाउंट में आते हैं। ये जो दो दिन का टाइम लगता है, इसी टाइम पीरियड को बोला जाता है ट्रेडिंग एंड सेटलमेंट साइकिल। दोस्तों, पहले ये जो अभी तक जो ये जो साइकिल चलता हुआ आ रहा था वो चलता हुआ आ रहा था टी प्लस टू बेसिस पे, बट SEBI ने इसको टी प्लस वन करने का डिसीजन लिया है। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि टी प्लस वन करने का डिसीजन अभी इमीडिएट बेसिस पे लिया गया है। इसके ऊपर जो इसके ऊपर जो चर्चाएं की जा रही थी वो काफी टाइम से की जा रही थी, बिकॉज मार्केट में, स्टॉक मार्केट में जो काम करते हैं प्रोफेशनल्स या बड़े जो ब्रोकर्स काम करते हैं, उनकी ये रिकमेंडेशंस थी कि इस साइकिल को कम किया जाए, जिससे कि इन्वेस्टर का जो डिलीवरी का टाइम है और जो पे इन पे आउट का जो साइकिल है वो क्या हो सके, कम हो सके। तो दोस्तों फाइनली इस चीज़ को अब क्या कर दिया गया है, इंप्लीमेंट कर दिया गया है। तो आपके मन में दोस्तों सवाल आएगा कि इस चीज़ से हमारे नॉर्मल जो ट्रेडर्स हैं या इन्वेस्टर्स हैं उन पे क्या फ़र्क पड़ेगा। दोस्तों, अगर आपने प्रीवियस दिनों में देखा होगा, जब भी आप बाइंग और सेलिंग करने जाते हैं Stocks में एज ए इन्वेस्टर या ट्रेडर, तो आपने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज नोटिस की होगी कि जो बायर और सेलर का जो गैप है वो बहुत ज़्यादा मिलता है, मतलब बिड और आस्क का जो डिफरेंस मिलता है वो बहुत ज़्यादा मिलता है। इसकी वजह से दोस्तों क्या होता है कि जो आपकी इंपैक्ट कॉस्ट होती है वो बढ़ जाती है। अब जिन लोगों को इंपैक्ट कॉस्ट का मतलब नहीं पता है, मैं सिंपल सा समझा दूं। अगर आप शेयर को खरीदते हो और इमीडिएट बेसिस पर उसको सेल करते हो तो जो बिड और आस्क का डिफरेंस रहता है उसकी वजह से आपको क्या होता है, कुछ नुकसान झेलना पड़ता है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि जैसे हम किसी शेयर को परचेज करके अगर इमीडिएट सेल करते हैं तो उसकी वजह से हमारी कॉस्टिंग क्या होती है, बढ़ जाती है। तो अगर मार्केट में बायर सेलर की अवेलेबिलिटी प्रॉपर नहीं है, जिसको हम लिक्विडिटी बोलते हैं, तो उसकी वजह से क्या होती है, हमारी इंपैक्ट कॉस्ट बढ़ जाती है। तो SEBI को इस चीज़ का मतलब जो ख्याल था वो काफ़ी टाइम से था, तो फाइनली उन्होंने इस चीज़ को क्या कर दिया है, अब अब क्या किया है, इंप्लीमेंट कर दिया है।
तो दोस्तों पहले जो साइकिल चलता था वो टी प्लस टू बेसिस पे चलता था, मतलब अगर आपने कोई शेयर परचेस किया तो वो दो दिन बाद आपके डीमेट में आएगा, या फिर आपने कोई शेयर को सेल किया तो उसका जो अमाउंट होता था वो दो दिन बाद आपके अकाउंट में क्या होता था, क्रेडिट होता था। तो दोस्तों सोच के बताओ कि अगर मैं अगर मैं इस साइकिल को टी प्लस वन पे कर दूंगा तो मेरे जो फंड का और जो मेरे शेयर्स का ट्रांजेक्शन है वो क्या फास्ट हो जाएगा? The answer is yes. और अगर ट्रांजेक्शन फास्ट होगा तो क्या डिलीवरी मुझे जल्दी मिलेगी और पैसे को लेन देना वो भी फास्ट होगा? तो इसकी वजह से दोस्तों क्या होगा कि मार्जिन में जो एक जो ट्रेडिंग का जो साइकिल है वो बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से मार्केट में liquidity ज्यादा क्रिएट होने की क्या होगी, संभावनाएं बढ़ जाएंगी। तो दोस्तों जो टी प्लस वन का जो ये जो रूल आया है उस पर जो पॉसिबल जो इंपैक्ट हो सकते हैं वो क्या है। इसमें पहला है कि आपका जो सेटलमेंट साइकिल है, मतलब डिलीवरी शेयर की आना और पैसे का जो सेटलमेंट है वो with in one day complete हो जाएगा, जिससे कि आपको क्या होगा, आपका पैसा ज्यादा टाइम तक ब्लॉक रखने की जरूरत नहीं है। दूसरा दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, इससे मार्केट में liquidity क्रिएट होगी और साथ में मार्जिन की रिक्वायरमेंट भी बढ़ जाएगी। मार्जिन रिक्वायरमेंट दोस्तों क्या होता है कि अगर आपको कोई शेयर परचेस करना है सपोज वन लाख रुपीस का, तो आपको इमीडिएट बेसिस पे पूरा अमाउंट देने की जरूरत नहीं होती है। आप उसका कुछ एक परसेंटेज पे करके उस शेयर में आप क्या कर सकते हैं, बाइंग सेलिंग कर सकते हैं। तो अगर मार्केट में ये साइकिल कम होगा तो उसकी वजह से मार्जिन की जो रिक्वायरमेंट होती है वो भी क्या हो जाएगी, आपकी कम हो जाएगी। और मार्जिन जो लिया जाता है बेसिकली रिस्क को मैनेज करने के लिए लिया जाता है। तो अगर ये साइकिल अगर फास्ट होगा तो मार्जिन की रिक्वायरमेंट भी क्या होगी, कम हो जाएंगी। साथ में इसमें आपकी डिफॉल्ट रिस्क कम हो जाती है बायर और सेलर की। पहले क्या होता था दोस्तों कि अगर दो दिन का अगर गैप है बाइंग और सेलिंग के बीच में, जहां पे आपका डिलीवरी और कैश का सेटलमेंट दो दिन बाद होना है, तो कई बार क्या होता है कि बाजार में जो अनयूजुअल फ्लक्चुएशंस होती थी उसकी वजह से क्या होता था, डिफॉल्ट होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते थे। तो जो लोग एफ एंड ओ में काम करते हैं या फिर जो मार्जिन पे काम करते हैं वो इस चीज को अच्छे से समझते हैं। तो इस अगर ये ट्रेडिंग साइकिल कम होगा तो इसकी वजह से ये जो डिफॉल्ट की रिस्क होती है वो भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। दूसरा दोस्तों, ये जो फंड और शेयर का जो अवेलेबिलिटी है वो भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अगर हमारा ट्रेडिंग साइकिल कम है तो जो फंड का और, और जो शेयर्स का सेटलमेंट है वो फास्ट हो जाएगा, जिसकी वजह से जो शेयर्स की अवेलेबिलिटी वो भी ज़्यादा रहेगी और जो फंड होंगे वो जल्दी जल्दी क्या होंगे, फ्री होंगे। तो दोस्तों आई थिंक जो SEBI ने ये डिसीजन लिया है ये मार्केट में ज़्यादा liquidity क्रिएट करने के लिए लिया है, और जिससे कि रिटेल इन्वेस्टर्स का और जो जितने भी ट्रेडर्स और इन्वेस्टर हैं उनका पार्टिसिपेशन बढ़ सके, जिससे कि मार्केट में जो बहुत टाइम से एक liquidity की प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी वो क्या हो सके, सॉल्व हो सके। तो दोस्तों ये है पॉसिबल इंपैक्ट। दोस्तों यहाँ पे मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ और डिस्कस करना चाहूँगा आपसे कि हमारे दिमाग में यहाँ पे एक क्वेश्चन आ सकता है, वो ये है कि SEBI ने जो डिसीजन लिया है वो liquidity को क्रिएट करने के लिए लिया है या मार्केट में बेटर तरीके से चीज़ों को इंप्लीमेंट करने के लिए लिया है, बट क्या ऐसी एक पॉसिबिलिटी है कि इस, इस रूल्स को वापस लिया जा सके? तो दोस्तों मैं यहाँ पे इसका आंसर दूंगा यस, ऐसी पॉसिबिलिटी है कि इस रूल्स को वापस लिया जा सके। बट अगर किसी स्टॉक में T plus one settlement cycle को इंप्लीमेंट किया जाता है तो पहली बात उसको सिक्स मंथ से पहले विड्रॉ नहीं कर सकते। मतलब अगर इसको एग्जांपल से समझिए, मान लीजिए कोई कंपनी है एक्स वाई जेड, मैंने उसमें trading cycle T plus one का लगा दिया और अब मैं चाहूं या SEBI चाहे कि इमीडिएट बेसिस को पे इसको क्या कर लिया जाए, विड्रॉ कर लिया जाए, तो ऐसा SEBI नहीं कर सकता या एक्सचेंज नहीं कर सकता सिक्स मंथ तक, ठीक है। और अगर SEBI को ऐसा डिसीजन लेना भी है तो कम से कम एटलीस्ट वन मंथ पहले उनको क्या करना पड़ेगा, प्रायर नोटिस देना पड़ेगा शेयर होल्डर्स को। तो दोस्तों ये अभी तक की गाइडलाइंस है टी प्लस वन के सेटलमेंट को लेके। तो दोस्तों होप इस वीडियो से आपको टी प्लस वन का जो न्यू रूल आया है उसके बारे में सफिशिएंट इंफॉर्मेशन मिली होगी और कुछ ना कुछ आपकी नॉलेज में वैल्यू एडिशन हुआ होगा। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.